दोस्तों, अगर आपका भी laptopslow हो गया है और आपकी केसेस फाइल बहुत ज़्यादा बढ़ गई है तो उनको बिल्कुल आसानी से कैसे डिलीट करना है उसके लिए वीडियो आप देखते रहिए। तो जब आप अपने लैपटॉप की स्क्रीन ऑन करोगे तो आपको नीचे आपका सर्च बार मिलेगा। आपको अपने सर्च बार में क्लिक करना है और यहाँ पे आपको रन लिखना है। जब आप रन लिखोगे तो ये विंडो आपकी खुलेगी। हो सकता है आपके में पहले से ना लिखा हो, लेकिन आपको ये परसेंटेज टेम्प परसेंटेज ऐसे करके अपनी लिखना है और उसके बाद आपको इसको ओके कर देना है। जैसे आप इसको ओके करोगे तो आपका एक नया फोल्डर खुलेगा। इस फोल्डर के अंदर आपकी ये बहुत सारी जो फाइल्स हैं, ये सारी cachefile हैं। आपको इन सबको कंट्रोल ए से सिलेक्ट करके डिलीट कर देना है या फिर शिफ्ट डिलीट कर देना है। इससे आपके लैपटॉप की स्पीड 20 से 30% डेफिनेटली बढ़ेगी। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।